इतना सननाटा क्यों है भाई? यह डायलोग तो आपने सुना होगा सोले फिल्म के अंदर जो रहीम चाचा होते हैं वह इस डायलोग को कहते हैं और इस डायलोग से वह एक तरह से यह डायलोग उनका अमर हो जाता है और लोग उनको इसी डायलोग से ज़्यादा पहचानते हैं उनका नाम था एके हंगल दोस्तों सोले फिल्म के रहीम चाचा एके हंगल अंत में दवाईयों के भी उनके पास पैसे नहीं थे और किस तरह से उनका अंतिम समय गुजरा था उसके बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी लेंगे कि एके इंसान अपने जीवन में क्या-क्या उपलब्दियां हासिल करता है और अंत समय में उसके हाथ खाली होते हैं उसके अपने भी उसका साथ छोड़ जाते हैं एके हंगल जिनको आप अच्छी तरह से भरी भाती जानते होंगे फिल्मों में देखा होगा जो की बहुती खूबसूरत अदाकारी किया करते थे तो पूरी सचाई जानने के लिए वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा नमस्कार में हूँ सुदेश कुमार और फिल्मी कहाने चैनल में आपका स्वागत है एके हंगल इनको देखकर लोग एक्टिंग सीखा करते थे इनकी मौत ने बॉलिवुड के लोगों का असली चेहरा भी सामने ला दिया था दोस्तों यह इतने बड़े कलाकार थे इनकी एक्टिंग में इतना दम हुआ करता था लोगों को रियल्टी जलकती थी और इनकी एक्टिंग को देखकर बहुत सारे बड़े बड़े अभीने ता यहां तक की अमिता बच्चन ने भी इनकी एक्टिंग को देखकर एक्टिंग सीखी थी और बहुत सारे अभीने तावने एक्टिंग सीखी थी इतने अच्छे कलाकार थे लेकिन जब इनका अंत समय आया तो बॉलिवुर की सच्चाई सामने आ गए थी सोले फिल्म का एक डायलोग है जो अमर हो गया इतना सन्नाटा क्यों है भाई वो एके हंगल का ही डायलोग था आजादी से पहले वाले सियाल कोट पंजाब में एक फरवरी 1914 को अपने मामा के यहां एके हंगल साब पैदा हुए थे और सोले में रामगड के गाउं वाले भले ही उनको रहीम चाचा बुलाते थे मगर उनका असली नाम था अवतार किसन हंगल तो यह सोट में बन गया अवतार का ए किसन का के और हंगल एके हंगल तो इनका एके हंगल सोट में नाम था पिता हरी किसन हंगल अंग्रेजों की सरकार में अपसर थे और जो दादा थे वो बंगाल में पहले हिंदुस्तानी जज हुआ करते थे यानि की फैमिली भी बड़ी ही थी कस्मिरी परिवार के एके हंगल सुरू से ही अंग्रेजों के खिलाब थे उनसे नफरत किया करते थे अंग्रेज इनको अच्छे नहीं लगते थे इसी वज़े से मेट्रिक पास करते ही अंग्रेजों के खिलाब चल रहे आंदोलनों में वह कूद गए थे यानि कि देश को आजादी दिलाने के लिए एके हंगल साब ने बहुत ही जादा आन दोलनों में भाग लिया था आजादी की लड़ाई में अंग्रेजियों की लाठियां और गोलियों दोनों खाई मगर बच गए किसमत से आजादी के बाद भी पाकिस्तानी सरकार के खिलाप बागी तेवर जारी रहे तो कराची में पकड़ कर जेल में डाल दिये गए आजादी के बाद इनके हिस्से में पाकिस्तान आया पाकिस्तान में जब यह रहने लगे तो उसके बाद यह पाकिस्तानी सरकार के खिलाप हो जाते हैं क्योंकि जो कार्य वह कर रही थी सरकार उसके खिलाप थे तो इनको पकड़ कर कराची की जेल में डाल दिये जाता है और फिर दोस्तों दो साल जील में रहे फिर मुलक से ही तरी पार कर दिये जाते हैं यानि कि पाकिस्तान से निकाल दिये जाते हैं और फिर यह साल 1999 में बंबई में आकर यहां पर बस जाते हैं और यहीं के हो जाते हैं अब कम ही लोगों को पता होगा कि जवालाल नहरू रिस्ते में इनके मौसा लगा करते थे नहरू की पत्नी कमला और हंगल की मा रिस्ते में दूर की बहने थी कजन सिस्टर्स थी और इस वज़े से नहरू इनके मौसा लगा करते थे खेर अब हंगल बंबई तो आ गए पर अब करें क्या यहां आने के बाद रोजी रुजगार क्या करें इसके बारे में वे चिंतित होने लगते हैं उनको अच्छे कपड़े पहने का बड़ा सौक था उस जमाने में तो इसी वज़े से दर्जी गीरी उन्होंने सीख ली यहां आ करके और वह एक बहुत की उच्छे दर्जे के दर्जी बन जाते हैं दोस्तो किसी ने कहा यही काम करो तो फिर वो इसी काम को सुरू कर देते हैं और दर्जी बन जाते हैं उच्छे दर्जे के वो इतने मसूर टेलर हो गए थे कि उनकी दर्जी गीरी के लिए उस समय 500 रुपे उन्हें तन्खा मिला करती थी 1949 में 500 रुपे तन्खा बहुत बड़ी तन्खा होती है जबकि फोजी को पुलिस को उस टाइम सिर्फ 30 रुपे 32 रुपे इस तरह की तन्खा मिला करती थी तो यहाँ पर सोचो कितने बड़े दर्जी बन गए होंगी है उस जमाने में अब दोस्तों यहाँ पर जानते हैं कि दर्जी तो यह बन गए इनसे इनका भरनपोसन अच्छे से होने लगा पैसे भी खूब आने लगे उस जमाने के हिसाब से अब यह फिल्मों में कैसे आए फिल्मों में भी आने की इनकी एक इंट्रेस्टिंग स्टोरी है दोस्तों बच्पन में यह पिता इनको पार्शी थेटर में नाटक दिखाने के लिए ले जाया करते थे बस यहीं से उनको एक्टिंग का सौक लग गया था और यह भी एक्टर बनना चाहते थे दरजीगीरी करते करते वो एप्टा से जुड़ गए और वहीं बलराज साहनी जैसे दिगजों का उनको साथ मिला तो दोस्तों अभी ने में वह पारंगत हो जाते हैं अब यहाँ पर पचास की उमर तक तो वो कपड़े ही सिलते रहे जब तक इनकी उमर पचास साल थी तब तक दरजी थे मगर साल 1965 में डारेक्टर बासु भटाचारे ने अपनी फिल्म तीसरी कसम में उनको राजकपूर के बड़े भाई का रॉल दे दिया था और बस यहीं से उनकी एक्टिंग की गाड़ी चल पड़ी थी फिर 1966 में आई एक फिल्म जिसका नाम था सागिर्द उस फिल्म में केदारनात बद्री नारायन का किरदार निभा कर तो उन्होंने सब का ही दिल जीत लिया था उस किरदार को इन्होंने इतनी अच्छी तरह से निभाया था कि लोगों के मन में इनकी छबी बसने लगी थी उनकी करीब 225 फिल्में हैं और उन 225 फिल्मों में से कुछ यादगार फिल्में हम यहाँ पर उनका नाम लेना चाहेंगी जैसे कि दोस्तो हीर रांजा इसमें काम किया था नमक हराम, सौकीन, सोले, आईना, अवतार, तपस्या, कोरा कागज, बावर्ची, चित्चोर, गुड़ी और नरम गरम जैसी अनेक इनकी सूपर हेट फिल्में हैं जिनमें इन्होंने काम किया था, यह कुछ एक फिल्में मैंने बताई हैं क्योंकि 225 फिल्मों का नाम लेना यहाँ पर पॉसीबल नहीं है हंगल साब की अदाकारी कितनी बेमिसाल थी, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक बार दिल्ली में एक लड़की ने उनके साथ रात में अपने घर जाने से मना कर दिया था उसने सौकीन फिल्म देखी थी, और दोस्तों सौकीन फिल्म में इनका रॉल थोड़ा सा आयास टाइप का था और वो उनको सच में ही रंगीन मिजाज का आदमी इंदर सेंट समझ कर डरा करती थी उनको समझती थी कि यह रंगीन मिजाज के आदमी है, इसलिए वे उनके साथ अपने घर तक नहीं गई थी जबकि निजी जीवन में हंगल साब एक बहतर इंसान थे, बहुती सीधे साधे इंसान थे उनकी साधी मनोर्मा नाम की एक लड़की से हुई थी, जिनसे उनको एक बेटा जिसका नाम विजय हुआ, वे भी हुआ था अब दोस्तों यहाँ पर जान लेते हैं कि इतने महान अभी नेता का अन्तिम समय कितना खराब गया हालाकि वो 98 साल की उम्र तक जीए थे, तब उनकी मिर्तिय हुई थी, लेकिन दोस्तों मिर्तियू से पहले उन्होंने बड़े-बड़े कस्ट जीले थे हंगल साथ भले ही 98 साल जीए, लेकिन अन्तिम 20 साल उन्होंने एक तरह से नर्क भोगा था वो किस तरह से दोस्तों उसकी जानकारी यहाँ पर लेंगे फिल्म में मिलनी बंद हो गई थी, उमर के हिसाब से और लड़का जो विजय नाम का लड़का था, वह फोटोग्राफर था और उसको काम मिलना भी बंद हो गया था, वह भी एक तरह से बुजर्ग हो गए थे और बॉलीवुड वालों ने हंगल को पूसना तक छोड़ दिया था एक समय तो ऐसा आया कि उनको बेटे के साथ एक खंडर जैसे मकान में जाकर रहना पड़ा था और बीमार यह चल ही रहे थे, खाने और दवाईयों तक के पैसे इनके पास नहीं थे और दोस्तों कभी कभार किसी फिल्म में छोटा मोटा रॉल मिल जाया करता था मगर उसे मिले पैसे गुजारे भर के भी नहीं हुआ करते थे इतने पैसे नहीं मिला करते थे कि जो दवाईयों का खर्चा चल जाए और गुजारा हो जाए आखिर समय में वो पाई-पाई को मौताज हो गए थे दोस्तों और 16 अगस्त 2012 को एक दिन में बातरूम में जाते हैं और बातरूम में उनका पैर फिसल जाता है और उनकी जांग की हड़ी तूट जाती है जांग की हड़ी जैसे तूट जाती है तो उनको अस्पताल में भरती कराया गया लेकिन दोस्तों हालत इतनी खराबती ओपरेशन न ले पा रहे थे और दस दिन तक जिंदगी और मौत से जूजते रहे तरपते रहे लड़ते रहे और 26 अगस्त 2012 को उनकी मौत हो गई इस तरह से एक अभीनेता अपनी जिंदगी को यहां पर गुजार कर चला गया एक अभीनेता जो की बहुती उचे परिवार से समंद रखता था बड़ा परिवार था कुल था खांदान था और आजादी की लड़ाई में भी जिन्होंने हिस्सा लिया और पचास साल की उम्र तक तो दरजी बनकर अपना गुजर बसर कर रहे थे लेकिन उसके बाद फिल्मों में आने का चसका हुआ फिल्मों में आए अदाकारी ऐसी की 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 रियल लगती थी लोग इनकी नकल किया करते थे और फिर दोस्तों अंतिम समय में के जो 20 साल थे वो बड़ी मुस्किलों में गुजरे बीमार रहा करते थे दवाई के लिए खाने के लिए भी पैसे नहीं थे कोई भी एक्टर उनके सामने नहीं आया था उनकी मदद क करने के लिए साइद अमिता बच्चन जी ने लास्ट में कुछ मदद की थी जब वह हॉस्पीटल में थे लेकिन तब वह मदद किस काम की थी उससे पहले मदद हो जाती तो वह साइद हो सकता है उनकी आत्मा को तसलिय मिल जाती तो दोस्तों यहां पर अंत समय में वह इस त जूजते जूजते अपने प्रान उन्होंने गवा दिये थे तो एक इंसान जीवन के अंदर आता है बहुत सारी उचाईयों कुछ होता है लेकिन अंतिम समय में उसके हाथ खाली ही जाते हैं इन एक्टरों की जीवनियों से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है दोस्तों य लोगों के बीच में रहना है समाज के बीच में रहना है कामया भी भी हासिल करनी होती है वरना लोग जीते जी इनसान को ही मार डालते हैं कहते हैं यह तो असफ़ल है तो इससे अच्छा तो यही है जीवन वर कमाएं मेहनत करें उपर वाले का नाम भी लेते रहें और उसके उपर वाले का नाम जरूर लें और उसका नाम लेते हुए गरीबों की मदद करें और गरीबों का भला करते हुए चलें सभी का सहरा बने जिससे की बुढ़ापे में आपका कुछ सहरा बने और दोस्तों इसी तरह से जिन्दगी गुजारें तो यहाँ पर थी जिससे की हमें और एक तरह से कहते हैं उत्साह मिले और वीडियो लाने का और भी अच्छाचे कलाकारों की जीवन के बारे में यहाँ पर चर्चा करने का हमें मौका मिल सके अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको से जरूर कर दिया करें अगला पूराम भोजल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी दूसरे कलाकार के उपर उसके जीवन के उपर किस तरह से उन्होंने कामयाभी को हासिल किया और किस तरह से अंतिम समय में उनका जीवन कटा है यह सारी जानकारी लेकर तब तक आप खुश रहें जा हिंद जा भारत